देखिए एक ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है ध्यान दीजिएगा। Two sine pi by eight, two pi by eight, three pi by eight, five pi by eight, six pi by eight, seven pi by eight. अगर मैं इसमें यहाँ लिख भी देता sine four pi by eight तो भी प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि ये होता साइन पाई बाई टू जो कि वन हो जाता, यानी लाइन से ही है एक बात। और एक छोटी सी चीज पे ध्यान दीजिए, ये पाई बाई एट है और ये सेवन पाई बाई एट है। अगर इन दोनों का सम आप करेंगे तो आपको मिलेगा पाई। इसका मतलब एक चीज याद रखिएगा कि sine A plus sine B को आप चाहें तो टू साइन इंटू में हो तो इंटू में, नहीं तो प्लस में two times of sine A लिख सकते हैं if A plus B pi है। और अगर sine A into sine B हो तो आप लिख सकते हैं साइन स्क्वायर है, because sine pi minus theta sine theta होता है। एक चीज, अब यहां पर ये दोनों सेम है और टू प्लस सिक्स ये भी दोनों सेम है। अच्छा, ये अगर ध्यान दें तो ये साइन थ्री पाई बाई एट है, बल्कि एक मिनट, ये दोनों भी, सॉरी, ये दोनों सेम है और ये दोनों सेम है। अच्छा, sine two pi by eight को अगर आप ध्यान दें तो एक्चुअल में ये साइन पाई बाई फोर है, और साइन सिक्स पाई बाई एट को ध्यान दें तो ये sine three pi by four है। इसकी वैल्यू भी वन बाई रूट टू, इसकी भी वैल्यू वन बाई रूट टू, यानी दोनों का मल्टीप्लाई वन बाई टू हो जाएगा। तो अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से क्वेश्चन को करेंगे तो आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये टू है, ठीक है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन मिलके भी वन बाई टू होता है, और ये आप फर्स्ट और लास्ट से हम लिख सकते हैं sine square pi by eight into sine square three pi by eight, यानी क्वेश्चन इतना सा सॉल्व होके हो गया। अब होल स्क्वायर आप बाहर भी लिख सकते हैं, और ये हो गया sine pi by eight into sine three pi by eight का होल स्क्वायर। अब दो तरीके हैं, या तो आप two sine A sine B का फॉर्मूला यूज कर लें, and this is cos A minus B minus cos A plus B, या फिर अगर ये कॉस में कन्वर्ट हो सकता तो देख लीजिए, तो sine three pi by eight को आप चाहें तो sine pi by two minus pi by eight लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं, यानी कॉस पाई बाई एट। तो आप चाहें तो इसको sine pi by eight cos pi by eight का होल स्क्वायर, टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड, तो ये हो जाएगा अंदर ही one by two sine two A यानी पाई बाई फोर का होल स्क्वायर, तो वन बाई फोर और ये वन बाई रूट टू का स्क्वायर यानी वन बाई टू, तो आंसर हुआ वन बाई एट। तो right answer is one by eight.